हेलो फ्रेंड, मैं आपका स्वागत करता हूं मेरा यूट्यूब चैनल DKD Creation पर। फ्रेंड, आज के वीडियो में हम बात करेंगे भारतीय संविधान के ऊपर व indian constitution के ऊपर, जहां पर हम मुख्यतः छः पॉइंट के ऊपर बात करने वाले हैं, जिसके थ्रू हमें हमारे भारतीय संविधान के बारे में पता चल पाएगा। पहला जो पॉइंट है इंट्रोडक्शन टू indian constitution, दूसरा पॉइंट है demand for the constituent assembly in India, तीसरा पॉइंट है क्रिप्स मिशन, चौथा पॉइंट है formation of cabinet mission plan and constituent assembly, पांचवा पॉइंट है composition and constitution of the constituent assembly, छठा पॉइंट है status of the constituent assembly and critical comment. तो जनरली ये होगा हमारा विषय वस्तु जिसके ऊपर हम आलोचना करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला पॉइंट के साथ हमारा वीडियो, जो कि है भारतीय संविधान का प्रारंभ, जहाँ पर हम देखेंगे कि भारत में किस प्रकार का व्यवस्था है और ये अलिखित है या लिखित संविधान है। संविधान में किसी देश द्वारा प्राप्त किए जाने वाले आदर्शों और लक्ष्यों का समावेश होता है। इसके साथ साथ उस शासन व्यवस्था, सरकार का स्वरूप, शक्तियों का विभाजन, अधिकार व मौलिक कर्तव्य आदि विषय का भी विस्तृत वर्णन होता है। वास्तव में किसी भी देश का संविधान का दर्पण की भांति कार्य करता है, जो उस देश का शासन व्यवस्था एवं राज्य के स्वरूप को परिलक्षित करता है। संविधान लिखित भी होता है और अलिखित भी। सर्वप्रथम संसार में लिखित संविधान के रूप में अमेरिका संविधान का निर्माण 1789 में हुआ, जबकि ब्रिटेन का संविधान सबसे प्राचीन अलिखित संविधान है, जो कि मुख्यतः प्रथा व रीति रिवाजों से संचालित होता है। लेकिन अलिखित संविधान का तात्पर्य ये नहीं है कि ब्रिटेन का संविधान कमजोर या निष्क्रिय है। सर्वश्रेष्ठ संविधान वही होता है जिसका आदर्श व लक्ष्य को जनता हृदयंगम कर उनकी प्रति प्राप्ति के प्रति सतत प्रयत्नशील हो। इस दृष्टि से संविधान का लिखित या अलिखित रूप महत्व नहीं रखता है, बल्कि किसी कानून को लिपिबद्ध करने से अच्छा है कि उनकी छाप लोगों के मन मस्तिष्क पर अंकित हो। दूसरा पॉइंट जो कि है demand for the constituent assembly in India, जहां पर हम बात करेंगे कि भारत में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का फॉर्मेशन किस प्रकार से हुआ था। भारत के लोग स्वयं अपने राजनीतिक भविष्य का निर्धारण कर सकें, इसलिए भारतीय नेताओं द्वारा संविधान सभा की गठन की मांग ब्रिटिश शासन से समय-समय पर की गई। अमेरिका की स्वतंत्रता और उनके द्वारा संविधान निर्माण, फ्रांस की राज्यों क्रांति तथा विश्व की अन्य लोकतांत्रिकों घटनाओं ने भारतीय और लोगों को स्वशासन प्राप्ति के लिए और अधिक प्रेरित किया। सर्वप्रथम तिलक ने संविधान सभा की सभा के गठन की मांग को अठारह सौ पंचानवे व 1895 में अपना स्वराज विधायक में उठाया। 1922 में गांधी जी ने भी संविधान सभा की मांग की और कहा कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार ही होगा। इसके पश्चात तो संविधान सभा के विचार ने एक व्यापक रूप धारण कर लिया। विभिन्न प्रस्तावों और सभाओं में संविधान के निर्माण की मांग को दोहराया जाने लगा।
सर्वप्रथम औपचारिक रूप से भारत के संविधान निर्माण के लिए संविधान सभा के गठन का विचार एम एन रॉय द्वारा प्रस्तुत किया गया, जिसे मृत्यु रूप देने का कार्य जवाहरलाल नेहरू द्वारा किया गया। 1935 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने संविधान सभा की स्थापना के लिए प्रस्ताव पास किया और घोषणा की कि यदि भारत को आत्मनिर्णय का अवसर मिलता है तो भारत के सभी विचारों के लोगों की प्रतिनिधि सभा बुलाई जानी चाहिए, जो सर्वसम्मत संविधान का निर्माण कर सके। यही संविधान सभा होगी। दिसंबर 1936 के लखनऊ कांग्रेस अधिवेशन में संविधान सभा के अर्थ और महत्व की व्याख्या की गई। 1938 में कांग्रेस के अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इस मांग को दोहराया तथा वैश्विक मताधिकार के आधार पर चुनी हुई एक संविधान सभा का विचार प्रस्तुत किया, जो बिना किसी भ्रम हस्तक्षेप के, बाहरी हस्तक्षेप से स्वतंत्र भारत का संविधान बनाए। गांधी जी ने सहित अन्य लोगों का भी मानना था कि संविधान सभा से इस देश की सामुदायिक अशांति दूर होगी और वो देश को उचित राजनीतिक दिशा प्रदान करेगा। लेकिन जहां एक तरफ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस संविधान सभा के गठन की मांग को बार बार दोहरा रही थी, वहीं दूसरी तरफ मुस्लिम लीग ने ब्रिटिश शासन की भांति इस मांग का विरोध किया। संविधान सभा की स्थापना के विषय में मुस्लिम लीग का दृष्टिकोण आरंभ से ही अलग था। मुस्लिम लीग ने कांग्रेस द्वारा मांगी हुई संविधान सभा के प्रति ना ही कोई सहानुभूति तथा ना ही ना ही कोई सहयोग दिया, क्योंकि उनके विचार में संविधान सभा एक ऐसा साधन बन सकती थी जो हिंदू शासन को सारे देश में फैला देगा। 1940 में लाहौर में हुआ सम्मेलन में मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान की स्थापना को अपना राजनीतिक लक्ष्य घोषित किया, जिसे जिन्ना के द्विराष्ट्र सिद्धांत के नाम से जाना जाता है, जिनमें उन्होंने एक पृथक मुस्लिम राज्य की मांग की। अपने इसी उद्देश्य या मांग को ध्यान में रखकर मुस्लिम लीग संविधान सभा के बारे में सहमत हो गई, लेकिन उसने मुस्लिम मुसलमानों के बहुसंख्यक क्षेत्रों के लिए पृथक संविधान सभा की मांग भी उठाई। तो जनरली ये था हमारे demand for the constitution assembly, जहाँ पर हमने दो प्रकार की चीज़ों के बारे में पता चला, जहाँ पर एक हिंदू लोगों का एक प्रकार का संविधान के बारे में एक प्रकार का विचार भाव था और दूसरी तरफ मुस्लिम लीग जो कि प्रमुख थे मोहम्मद अली जिन्ना, उनका एक विचार अलग ही प्रकार का था। तो जनरली अभी हम बात करेंगे तीसरा पॉइंट जो कि है क्रिप्स मिशन के ऊपर। हालांकि 1940 के पूर्व तक ब्रिटिश सरकार का दृष्टिकोण संविधान सभा के गठन के प्रति नकारात्मक व विरोधात्मक रहा, लेकिन 1940 के बाद उनके इस दृष्टिकोण में परिवर्तन देखने को मिला, जिसका मुख्यतः दो कारण रहे। प्रथम, अब कांग्रेस के साथ साथ मुस्लिम लीग ने भी संविधान सभा की मांग की तो उसका व्यापक प्रभाव पड़ा। दूसरे द्वितीय विश्व युद्ध की आवश्यकताओं और राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय शक्तियों ने उसे ऐसा करने के लिए विवश कर दिया। 8 अगस्त 1940 को वाइसरॉय लॉर्ड लिनलिथगो ने घोषणा की थी कि, कि द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात भारत में एक पूर्ण उत्तरदायी सरकार की स्थापना की जाएगी तथा साथ ही एक संविधान सभा की स्थापना का प्रबंध किया जाएगा। अतः हम देखते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात क्रिप्स योजना के अनुसार संविधान सभा का निर्माण इस दिशा में अगला कदम था। सर स्टैफोर्ड क्रिप्स ने ब्रिटिश कॉमन सभा में कहा था कि मेरा मत है कि भारत की राजनीतिक समस्याओं का समाधान एक एक संविधान सभा की रचना के माध्यम से ही संभव है। क्रिप्स योजना के अनुसार भारतीय संघ की स्थापना उस संविधान पर आधारित थी जो भारतीय संविधान सभा द्वारा तैयार किया जाएगा। ये इस योजना में संविधान सभा की रचना की विधि की भी चर्चा की गई। इस सभा में दो प्रकार के प्रतिनिधि होने थे। प्रथम तो प्रांतीय व्यवस्थापिका द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि और द्वितीय भारतीय रियासतों के शासकों द्वारा मनोनीत प्रतिनिधि। लेकिन दुर्भाग्य से क्रिप्स मिशन योजना दोषों से उचित नहीं थी, जिसके कारण इसे भारतीय जनता की आलोचना का सामना करना पड़ा। सर्वप्रथम इसकी आलोचना इस आधार पर की गई कि संविधान सभा में रियासतों के सदस्यों की संख्या तो रियासतों की जनसंख्या पर आधारित थी, पर उनमें रहने वाले नौ करोड़ व्यक्तियों को अपने प्रतिनिधि चुनने का कोई अधिकार नहीं था। इसमें भी अधिकार निराशाजनक बात यही थी कि भारतीय राज राजाओं द्वारा मनोनीत सदस्यों को रूढ़िवादी तथा लोकतंत्र का विरोधी होने, होना स्वाभाविक ही था। ऐसे व्यक्ति भारत के सर्व सर्वधानिक प्रगति में रुकावट डाल, डाले बिना नहीं रह सकते। अभी हम बात करेंगे चौथा पॉइंट, जो कि है formation of cabinet mission plan and constituent assembly. Cripps योजना के असफल होने के बाद 9 फरवरी 1946 में ब्रिटेन, ब्रिटिश प्रधानमंत्री एटली ने भारत में एक कैबिनेट मिशन भेजने की घोषणा की, जो कि 24 मार्च 1946 को भारत पहुंचा, जिसमें निम्नलिखित तीन सदस्य थे, sir Stafford Cripps, A B Alexander, sir Pethick Lawrence. Cabinet mission ने एक योजना पेश की थी, जिसका मुख्य विशेषता ये थी कि इसने भारत के विभाजन को आविष्कार कर दिया। साथ ही साथ इसने देसी रियासतों तथा ब्रिटिश ब्रिटिश भारत को मिलाकर एक भारतीय संघ बनाने का सुझाव दिया।
इस योजना में संवैधानिक सभा का निर्णय निर्णय के बारे में मूल चार व्यवस्थाएँ थी। इसमें कुल 389 सदस्य होंगे, जिनमें, जिसमें, जिनमें 292 प्रांतों से चार सदस्य चीफ कमिश्नर प्रांतों से तथा 93 सदस्य भारतीय रियासतों से होंगे। प्रत्येक प्रांतों द्वारा भेजे एक सदस्य की किर संख्या उनकी जनसंख्या के आधार पर निश्चित की जाएगी। प्रत्येक 10 लाख जनसंख्या पर एक सदस्य निर्वाचित होगा। प्रांतों को दिए गए स्थानों को उनमें रहने वाली मुख्य जातियों की संख्या के आधार पर विभक्त किया जाएगा। इसमें प्रत्येक जाति के लोग अपने प्रतिनिधि चुनेंगे। भारतीय रियासतों से भी जनसंख्या के आधार पर प्रतिनिधि आने थे, किंतु उनके चुनने की विधि का निर्णय शासकों के परामर्श से करना था। इस प्रकार कैबिनेट मिशन योजना एक व्यापक था, महत्वपूर्ण योजना थी, जिसमें अखंड भारत के लिए संविधान सभा का, सभा के गठन के सुझाव दिए गए थे। वास्तव में इसमें, इसने भारतीयों की दीर्घकालीन इच्छा की ही पूर्ति की थी, लेकिन दूसरी तरफ़ ये योजना क्रिप्स मिशन योजना की भांति दोष रहित नहीं थी। फिर भी संवैधानिक प्रगति में यही, ये एक बड़ा महत्वपूर्ण कदम था। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के साथ साथ सभी राजनीतिक दलों ने इस योजना का स्वीकार कर लिया। कांग्रेस ने स्वाधीन सभा द्वारा स्वतंत्र, अखंड तथा लोकतांत्रिक भारत के संविधान के बनाने की आशा से प्रेरित होकर इसको स्वीकार कर लिया। वहीं मुस्लिम लीग ने इसे योजना में पाकिस्तान के बनने के बीच उपस्थित देखकर इसको स्वीकार करने में अपनी भलाई समझी। अभी हम बात करेंगे फाइव नंबर पॉइंट जो कि था composition and constitution of the constituent assembly के ऊपर। जुलाई 1946 में कैबिनेट मिशन योजना के तहत अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली द्वारा चुनाव हुआ। इस चुनाव में ब्रिटिश भारत में, भारत के 292 स्थानों में से कांग्रेस ने 208, मुस्लिम लीग ने 73, सात निर्दलीय सदस्यों तथा चार स्थानीय शिखाओं ने प्राप्त किए। इन चुनावों में कांग्रेस की भारी सफलता को देखे, देख मुस्लिम लीग ने संविधान सभा को बहिष्कार कर दिया और पाकिस्तान के लिए एक पृथक संविधान सभा की मांग प्रारंभ कर दी। मुस्लिम लीग के इस स्वयं के कारण स्थिति और अधिक बिगड़ गई। हालाँकि इस समस्या को दूर करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने लंदन में एक सम्मेलन बुलाया, जिसमें पंडित नेहरू, देन जिन्ना तथा तथा सिखों की ओर से सरदार बलदेव सिंह सम्मिलित हुए, लेकिन इस सम्मेलन का कोई परिणाम नहीं निकला। इसका परिणाम वही हुआ जो होना था। लीग ने संविधान सभा में संयुक्त होने होना आवश्यक नहीं समझा और अलग संविधान सभा की मांग करती रही। दूसरी तरफ़ ब्रिटिश सरकार ने जून 1948 तक भारत छोड़ने की घोषणा कर दी।
संविधान सभा यथाशीघ्र संविधान निर्माण कर सके, इसलिए पंडित नेहरू ने एक समिति नियुक्त की, जिसके द्वारा संविधान सभा के कार्य संचालन की आवश्यक प्रक्रिया तय की गई। 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन शुरू हुआ, जिसकी अध्यक्षता श्री सच्चिदानंद सिन्हा द्वारा की गई, जिनकी संविधान सभा की अस्थायी अध्यक्ष चुने गए, लेकिन शीघ्र ही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया। 13 दिसंबर 1946 को नेहरू द्वारा एक प्रस्ताव लाया गया, जो जो संविधान निर्माण की दिशा में प्रथम कदम के रूप में जाना जाता है। इस प्रस्ताव का संविधान सभा में प्रस्तुत करते हुए नेहरू ने कहा, मैं आपको मैं आपके सामने जो प्रस्ताव प्रस्तुत कर रहा हूँ उसमें हमारे उद्देश्य की व्याख्या की गई है, योजनाओं की रूपरेखा दी गई है और बताया गया है कि हम किस रास्ते पर चलने वाले हैं। वो प्रस्ताव में बड़ा ही वो प्रस्ताव बड़ा ही महत्वपूर्ण था, जिसमें निम्नलिखित बातों को उल्लेख था। पहला जो था, भारत में एक स्वतंत्र तथा सार्वभौम गणराज्य स्थापिता स्थापित किया जाए। दूसरा पॉइंट था, इस गणराज्य में भारत के समेत व्यक्तियों को राजनीतिक, आर्थिक तथा सामाजिक समानता प्राप्त होगी। उनके बोलने तथा लिखने, संस्था बनाना, कोई भी व्यवस्था करने, किसी भी धर्म तथा मत को अपनाना तथा छोड़ने की पूर्ण स्वतंत्रता होगी। चार, अल्पसंख्यक अनुसूचित जातियों तथा जनजातियों, पिछड़े वर्ग को हितों की सुरक्षा का प्रावधान किया जाएगा। श्री के एम मांझी ने इस प्रस्ताव के बारे में कहा, ये प्रस्ताव हमारे गणतंत्र की जन्मपूर्ति है। देन प्रस्ताव के समर्थन के पश्चात विभिन्न विषयों पर विचार विमर्श हेतु विभिन्न समितियों का गठन किया गया था, जिनमें प्रमुख समितियों था संघ संविधान समिति, प्रांतीय संविधान समिति, संघ शक्ति समिति, मूल अधिकार व अल्पसंख्यकों से संबंधित परामर्श समिति, प्रारूप समिति आदि। देशों के रियासतों से बातचीत करने के लिए संविधान सभा के संविधान ने एक वार्ता समिति पहले ही गठित कर दी थी। इन समिति समितियों ने विचार विमर्श के पश्चात अपनी रिपोर्ट संविधान सभा की सम्मुख प्रस्तुत की। उन पर वाद विवाद के पश्चात सदस्यों द्वारा आवश्यक संशोधन रखे गए। इन समितियों के केंद्र में प्रारूप समिति थी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इस समिति के अध्यक्ष चुने गए, जिनमें अन्य सदस्य Mohammad Saadulla, K M Munshi, B L Mitra एवं गोपाल स्वामी अयंगर, अल्लादी कृष्णस्वामी तथा डी पी खतियन थे। बाद में मित्र और खेतन के स्थान स्थानों पर एन माधव राव तथा टी टी कृष्णमाचारी को भी चारी को नियुक्त किया गया। इस प्रस्ताव समिति समिति का मुख्य कार्य यह था कि वो संवैधानिक संविधान सभा की परामर्श शाखा द्वारा तैयार किए गए संविधान का परीक्षण करें और फिर संविधान का विचार के लिए संविधान सभा की सम्मुख प्रस्तुत करें। संविधान सभा ने इस प्रारूप का तीन बार वाचन किया था। तत् लगभग एक वर्ष तक गंभीर विचार विमर्श के पश्चात 26 नवंबर 1949 को इस पर संविधान सभा के अध्यक्ष डी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने हस्ताक्षर किए। इस प्रकार स्वतंत्र भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हो गया। अपने अंतिम रूप में संविधान ने में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियाँ थी। संविधान निर्माण कार्य संविधान सभा ने ग्यारह अधिवेशन में किया, जिनमें कुल 114 दिन सभा की बैठक बैठक हुई। संविधान के प्रारूप में हजारों संशोधन प्रस्तावित किए गए, जिनमें से कुल two thousand four hundred seventy four संशोधन पर विचार किए गए। संपूर्ण संविधान के निर्माण में दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन का समय लगा। इस कार्य पर लगभग चौंसठ लाख रुपए व्यय हुए। Then twenty four जनवरी 1950 को संविधान सभा का अंतिम अधिवेशन हुआ, जिसमें संविधान सभा ने सर्वसम्मति से डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति चुना। संविधान सभा के सभी सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए। पंडित जवाहरलाल नेहरू हस्ताक्षर करने वाले प्रथम व्यक्ति थे। हालाँकि 26 नवंबर 1949 को जब संविधान पूर्ण हुआ तो नागरिकता, निर्वाचन और अंतरिम संसद से संबंधित उपदाओं को तुरंत लागू कर दिया गया, लेकिन संविधान को 26 जनवरी 1950 को पूर्ण रूप से लागू किया गया। संविधान को लागू करने के लिए 26 जनवरी का दिन इसलिए चुना गया क्योंकि संविधान निर्माता भारत के प्रथम स्वतंत्रता दिवस 26 जनवरी 1930 की पूर्ण स्मृति को सम्मानित करना चाहते थे। अभी हम बात करेंगे संविधान सभा की स्थिति और आलोचनात्मक टिप्पणियों के ऊपर। भारतीय संविधान का निर, निर्माण एक संविधान सभा द्वारा किया गया था, जिसमें विभिन्नता विभिन्न पक्षों का अपना अपना योगदान रहा। फिर भी संविधान सभा की आलोचना करने वाले आलोचक का मत है मत है कि ये सभा एक दलीय सभा थी और यह मूल रूप से कांग्रेस पार्टी का सभा थी। इसी प्रकार की अन्य टिप्पणियों में आलोचकों द्वारा भारतीय संविधान सभा पर भी पर की जाती है की जा रही है, जिनमें से कुछ का विवेचन निम्नलिखित रूप से किया जा रहा है। क्या संविधान सभा प्रस्तुत प्रभुत्व संपन्न संस्था थी? संविधान सभा के निर्माण के पश्चात ही ये एक विवाद का विषय बन गया कि क्या संविधान सभा स्वयं में प्रस्तुत प्रभुत्व संपन्न भी थी या नहीं। आलोचकों के द्वारा ये तर्क दिया जा, जाता है कि इसका निर्माण ब्रिटिश सरकार द्वारा स्वीकृत प्रदान करने के बाद किया गया था, अतः इसमें समाप्त कर इसको समाप्त करने की शक्ति भी उसकी प्रा, उसको प्राप्त थी।
दूसरे कैबिनेट मिशन में संविधान सभा की शक्तियों, अधिकारों व सीमाओं पर प्रतिबंध लगाए हुए थे। ब्रिटिश संसद के एक बा, एक बाद विवाद में तो ब्रिटेन चर्चिल ने विंस्टन सॉरी विंस्टन चर्चिल ने संविधान सभा की वैधता को ही चुनौती दे दी, जबकि सत्य यह है कि भारत की विशिष्ट स्थिति होने का कारण ब्रिटिश सरकार अल्पसंख्यक के हितों की सुरक्षा के लिए वचनबद्ध थी, किंतु जब विभाजन योजना स्वीकार कर ली गई तो ये समस्या समाप्त ही समाप्त हो गई और ब्रिटेन ने किसी भी प्रकार का प्रतिबंध नहीं लगाया। भारतीय नेता का कहना था कि चूँकि भारत संविधान सभा ने शक्ति जनता से प्राप्त की थी, अतः प्रभुत्व संपूर्ण थी। स्वयं नेहरू ने इस विचार को पुष्टि करते हुए कहा, सरकारों राज, राजकीय पक्षों से पैदा नहीं होती, वास्तव में वो जनता की इच्छा के अभिव्यक्ति होती है। हम आज यहाँ इसलिए एकत्रित हो पाए हैं क्योंकि हमारे पीछे जनता की शक्ति है। दूसरा पॉइंट, संविधान सभा अप्रत्यक्ष रूप में निर्वाचित सभा थी। आलोचकों का ये भी कहना था कि सभा अप्रत्यक्ष रूप में वो अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित थी। ब्रिटेन ब्रिटिश भारत के प्रांतों के की विधान सभाओं ने संविधान सभा को चुना था। भारतीय रियासतों ने से भी प्रतिनिधि जनता द्वारा वैश्विक मतदारी के आधार पर निर्वाचित नहीं हुआ थे, अतः ये वास्तविक रूप से भारतीय संविधान भारतीय जनता के प्रतिनिधि नहीं थे। अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित कई।